Okay guys welcome channel once again this is TV आज पहले अपन NIFTY DAILY ANALYSIS कुछ Stocks देखें जो इंटरडे पर्पस और स्विंग पर्पस सो अपनी क्या बात हुई थी कि मार्केट में अपन एक अप ट्रेंड अभी भी देख रहे हैं और जब तक मार्केट ऑलमोस्ट सत्रह आठ सौ अस्सी के नीचे क्लोज नहीं करता है तब तक अपन मार्केट को थोड़ा सा पॉजिटिव ही रखेंगे। ओके आज का मार्केट थोड़ा सा ऊपर तो गया, अपन ने दो तरीके की बात की थी कि एक तो मार्केट अपन एंट्री बना सकते हैं अग्रेसिव एंट्री क्योंकि सत्रह नौ सौ पचपन सत्रह नौ सौ साठ के ऊपर बनाएंगे और अठारह हज़ार तक के उसके टारगेट रख सकते हैं। मार्केट मार्केट एग्जैक्टली अट्ठारह हज़ार के आसपास से नीचे आ गया। सो बात की थी कि मार्केट आ सकता है, अग्रेसिव एंट्री का मतलब ये होता है, और जो फ्रेश एंट्री थी वो अपनी अठारह हज़ार बीस के ऊपर होनी थी, जो कि एक फाइव मिनट कैंडल इसके ऊपर क्लोज होती थी, देन अपन एंट्री बना सकते थे। ओके, बट मार्केट ने अठारह हज़ार से यू टर्न लिया और बात अपनी जो नीचे की हुई थी वो बात हुई थी अपन सत्रह आठ सौ अस्सी के नीचे सेल करेंगे और टारगेट सत्रह आठ सौ पचास से लेकर सत्रह आठ सौ तक के रख सकते हैं। ओके, सो मार्केट एग्जैक्टली सत्रह आठ सौ पचास और सत्रह आठ सौ बीस के आसपास का मार्केट ने लो लगाया, अंदर वहाँ से मार्केट थोड़ा सा वहीं पे क्लोज हो गया। ओके, देखो अपन चाहें तो सेल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए दिक्कत क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। एग्जैक्टली मार्केट को अपन थोड़ा सा लॉन्गर टाइम फ्रेम में देखते हैं तो समझ में आएंगी चीज़ें। देखो नीचे से या तो अपन समझ लें कि डाउन ट्रेंड ही चल रहा है अभी, जो कि चल भी रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देन फिर यहाँ से अपन एक ट्रेंड लाइन डालेंगे तो यहाँ पे उसके दो दो डॉट्स कनेक्ट हो जाएंगे, तो अपन को मिल जाएगा मार्केट एग्जैक्टली सपोर्ट पे। ओके, लेकिन जो ये अप ट्रेंड हुआ था, जो यहाँ से कंटिन्यू हुआ था, ये वाला अप ट्रेंड यहाँ से यहाँ तक का, इसको अगर अपन देखने जाएंगे तो यहाँ पे भी अपन को एक चीज़ मिलेगी। एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ। अपन छोटा टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे और फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है ये। ओके, तो मार्केट जिस तरीके से गिर रहा है, ये देखो मार्केट का आपको एक फर्स्ट एंड फास्ट रूल पता होगा कि जब भी सेलिंग होती है तो selling always fast. Okay, so this is not for the selling market. Okay, so because क्या होता है जब भी अपन नीचे नीचे धीरे धीरे सेलर आते हैं, so this is not the sign of selling market. Selling इतना समय नहीं देती जितने तरीके से मार्केट आ रहा है। यहाँ पे अपन एक ट्रेंड लाइन डालेंगे तो अपन को एक ट्रेंड लाइन मिलेगी जो कि थोड़ी सी स्टीप है, but it's okay, trend line तो मिल रही है यहाँ पे। सो ये थोड़ा सा एक कभी भी अगर ये ट्रेंड लाइन कट करती है तो एकदम से मोमेंटम आ जाएगा और कोई भी एक ग्रीन कैंडल ऑलमोस्ट तीस चालीस पचास पॉइंट की बन जाएगी और थोड़ा सा मोमेंटम ख़राब कर सकती है। ओके, सो इसलिए थोड़ा सा सेलिंग को ट्रेल करना चाहिए या फिर छोटे छोटे पॉइंट्स पे बुक करते रहना चाहिए। इसलिए मैं थोड़ा सा अग्रेसिव नहीं हूँ ज़्यादा सेलिंग में अभी के लिए, बिकॉज अगर आनी होती सेलिंग्स तो तीस चालीस इतनी जो सेलिंग आई है, नाइन्टी एट पॉइंट्स डाउन था आज निफ्टी, इतनी सेलिंग तो आधे घंटे में आ जाती है जब सेलिंग का मार्केट वास्तव में कोई सेल ऑफ आ रहा होगा। ओके, सो अभी के लिए अपन फ्लो के साथ चलेंगे, लेकिन कंडीशन रहेगी वो मैंने आपको बता दी, एक ट्रेंड लाइन आ रही है ऊपर से, सो जिसके ऊपर भी आज भी मार्केट थोड़ा सस्टेन होकर क्लोज हुआ है। सो अभी मार्केट को अपन सेल करेंगे सत्रह आठ सौ के नीचे, जैसे एक फाइव मिनट कैंडल क्लोज होती है देन अपन सेल करेंगे, बीस से पच्चीस रुपये का एसएल डालेंगे, वन रेसी टू पहला टारगेट रखेंगे, उसके बाद अपन ट्रेल करेंगे एंड देन सत्रह सात सौ बीस से सत्रह सात सौ चालीस के आसपास अपने टारगेट बुक होने चाहिए। वहाँ पे अगर कोई रिवर्सल का साइन मिलता है तो हम रिवर्सल देखेंगे। अगर फ्लैट खोल के मार्केट ऊपर निकलता है तो बाई अब अपन तब तक नहीं करेंगे जब तक अपने जो रेंज अपन ने वन आवर टाइम फ्रेम पे देखी थी वीकली एनालिसिस में कि जहाँ मार्केट का कंसोलिडेशन हुआ था उसके बाद मार्केट ने वहाँ से ब्रेकआउट दिया था, तो अभी मार्केट उस रेंज के नीचे आज आ गया है। तो अब जब तक उसके ऊपर नहीं जाएगा तब तक अपन फ्रेश बाइंग नहीं करेंगे, जो कि ये रेंज होती है अपनी सत्रह नौ सौ पचपन से सत्रह नौ सौ साठ वाली। तो जब तक मार्केट सत्रह नौ सौ साठ के ऊपर एक फाइव मिनट कैंडल क्लोज नहीं करता तब तक अपन बाई नहीं करेंगे, और इसके ऊपर एक फाइव मिनट कैंडल क्लोज करता है देन अपन बाई कर सकते हैं। बीस से पच्चीस रुपये का एस वन डी टू से लेकर वन डी थ्री तक का टारगेट रख सकते हैं। अगर मार्केट अप ट्रेंड के में यहाँ तक जाता है सत्रह नौ सौ पचपन सत्रह नौ साठ के आसपास यहाँ पे कोई रेड कैंडल मिलती है देन अपन सेल कर सकते हैं और यहाँ पे एक स्टॉप लॉस डाल देंगे जो कि फाइव मिनट्स के चार्ट पे अपन को मिल जाएगा। ओके, सो इस तरीके से हो सकता है नेक्स्ट टाइम जो सत्रह नौ सौ पचास के आसपास मार्केट जाए और वहाँ से फिर अग्रेसिव सेल आए। यहाँ पे धीरे धीरे सेल कर रहा है, नेक्स्ट टाइम अग्रेसिव आ सकता है, इसलिए यहाँ पे एक पुल बैक आ सकता है मार्केट में। अब वो पुल बैक अपन को ये मानना है कि ये अप ट्रेंड में कंटिन्यू हो रहा है या फिर ये सेलिंग के लिए आ रहा है, ये अपन को पता पड़ जाएगा। सत्रह नौ सौ पचास से सत्रह नौ साठ के आसपास अगर मार्केट रेजिस्टेंस लेता मिलता है और वहाँ से नीचे आ रहा है, देन अपन सोचेंगे कि ये पुल बैक था नीचे की साइड आने के लिए, और अगर इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है सत्रह नौ सौ साठ या सत्रह नौ सौ पचपन के ऊपर, देन अपन सोचेंगे कि ये जो सेल ऑफ था ये सेल ऑफ नहीं था, ये अप ट्रेंड का रिट्रेसमेंट था और उसके ऊपर मार्केट सस्टेन कर रहा है, देन फिर मार्केट एक अपवर्ड की जर्नी शुरू कर सकता है। Okay, so this is the case of Nifty. Now we can now we will see some stocks for the for tomorrow. So first stock will be Reliance. So Reliance will indicate everything. Okay, Reliance ये भी बताएगा कि अपन को बाई करना है, सेल करना है, क्या करना है, बिकॉज देखो रिलायंस बढ़ा यहाँ पे दो दिन अच्छे वॉल्यूम के साथ बढ़ा, एक दिन दो दिन, यहाँ पे दो तीन दिन कंसोलिडेशन हो गया। अभी रिलायंस का सपोर्ट आ रहा है ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास, this is the support of Reliance, और चौबीस सौ पचास इज़ द रेजिस्टेंस. ओके, अगर चौबीस सौ के आसपास रिलायंस सपोर्ट लेता हुआ मिलता है तो यहाँ से ऑलमोस्ट तीस चालीस पचास पॉइंट की जर्नी मिल जाएगी अपन को, जो कि मार्केट को अगेन सत्रह नौ सौ पचपन, सत्रह नौ सौ साठ, सत्रह नौ सौ सत्तर तक ले जाएगी। अगर रिलायंस वहाँ पे फिर से रेजिस्टेंस लेता दिखता है देन अपन को समझना चाहिए वहाँ से एक सेल ऑफ अगेन आ सकता है। अदरवाइज रिलायंस कंटिन्यू करता है सत्रह नौ सौ ऑलमोस्ट चौबीस सौ पचास के ऊपर अगर रिलायंस सस्टेन करता है तो market will also sustain above eighteen thousand again and this will this this move will continue further. Okay, so this is the case of Reliance. Reliance को अपन सपोर्ट फोकस कर सकते हैं चौबीस सौ के आसपास अगर कोई reversal candle five minute fifteen minute chart में मिलती है, बिकॉज चौबीस सौ इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा और चौबीस सौ पचास फिलहाल के लिए रेजिस्टेंस है। चौबीस सौ पचास के ऊपर सस्टेन करता है देन चौबीस सौ अस्सी से लेकर पच्चीस सौ तक की रिलायंस जर्नी तय करेगा। अगर चौबीस सौ के नीचे सस्टेन करता है देन फिर सेलिंग प्रेशर रिलायंस में आ सकता है। ओके, सो अभी के लिए रिलायंस में ऑलमोस्ट पाँच दस पॉइंट का एस एल लगा के चौबीस सौ के आसपास का वहाँ से एक अपवर्ड की अपवर्ड का मूव कंटिन्यू कर सकते हैं। तो रिलायंस सपोर्ट पे पहुंच रहा है धीरे धीरे, तो उस पर फोकस रखेंगे। So second stock will be Navin Fluorine. So मैंने आपको एक दो दिन पहले भी दिया था, यहाँ पे दिया था, मैंने कहा था अगर फोर थ्री टू जीरो के ऊपर सस्टेन करता है देन नवीन फ्लोरिन आने वाले समय में अच्छा कर सकता है, लेकिन ये ऑलमोस्ट यहीं से नीचे आया, अगेन फिर से यहीं पे आ रहा है। सो कल भी ये फोकस में रह सकता है, फोर थ्री वन जीरो के ऊपर पंद्रह मिनट सस्टेन करता है then almost fifteen to twenty rupees ऐसा और वन डी सी टू के टारगेट के लिए Fifteen to twenty rupees S L और वन रेशियो टू से लेके वन रेशियो थ्री तक के टारगेट इसमें बना सक बनाए जा सकते हैं। So Navin Fluorine is also looking good as of now. So तैंतालीस सौ दस के ऊपर एक पंद्रह मिनट कैंडल क्लोज करता है, देन इसको पंद्रह से बीस रुपये का एस एल वन रेशियो टू के टारगेट के लिए फॉर द अपवर्ड्स कंटिन्यू कर सकते हैं। ओके, सो ये दो स्टॉक ही मैं दे रहा हूँ कल के लिए, बिकॉज मार्केट थोड़ा सा अभी कन्फ्यूजन के स्टेट में है। सेलिंग यहाँ पे करना मैं अभी थोड़ा एक पुल बैक का वेट करूँगा सत्रह नौ सौ पचास पचपन साठ के आसपास, वहाँ से अगर कोई नेगेटिव सिनेरियो मिलता है देन फिर कर सकते हैं। अभी थोड़ा सा हॉल्ट लेंगे। Okay, so that's it today का वीडियो। अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय, सी यू.